YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम DBMS की यूनिट थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका आपका नेम क्या है, डेटाबेस डिज़ाइन नॉर्मलाइजेशन। सारे Important Topics हैं वो सारे इस वीडियो में हम कवर करेंगे, बस आप कंसंट्रेशन के साथ इसको वीडियो को देखना। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा क्या है, फंक्शनल डिपेंडेंसी। फंक्शनल डिपेंडेंसी में क्या होता है, एक एज्यूम कर लिया मैंने एक एक्स और एक वाई, जो एक्स टेंड्स टू वाई है, ठीक है, एक्स टेंड्स टू वाई, जिसमें आपका जो एक्स है ये क्या है, ये डिटरमिनेंट है और ये डिपेंडेंट है, ये डिटरमिनेंट एट्रीब्यूट है और ये डिपेंडेंट एट्रीब्यूट है आपका वाई। इसको हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं, एस जो हमारा सॉरी एक्स है वो डिटरमाइंस कर रहा है वाई को, मतलब जो हमारे वाई है इसको हम एक्स से कंपेरेटिवली देखकर पता लगा सकते हैं कि आपका ये वैलिड होगा या इनवैलिड होगा। अब मैंने ये वाली जो बात कही है इसको एग्जाम्पल से मैं बताऊंगा, अभी ला-, अभी एग्जाम्पल देखेंगे, पर आप अभी यही समझिए जो एक्स है वो डिटरमाइंस है वाई के and Y is determined by X, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, जैसे आपका एक स्टूडेंट आईडी है, एस आई डी का रखा, मतलब एस का मतलब क्या है, स्टूडेंट आईडी, मतलब एग्जाम्पल ले रखा, आप कुछ भी ले सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, या फिर आप जो भी आपको चीज़ जैसा अच्छा लगे वैसे। एक स्टूडेंट आईडी है जो डिटरमाइन कर रही है स्टूडेंट के नेम को, तो एस आई डी वन वन और स्टूडेंट का नेम क्या है, रंजीत और रंजीत, ठीक है। तो इसमें जो डेटा है, देखो दो रंजीत हैं, हम ये नहीं पता लगा रहे कि ये सेम ही डेटा है ये डिफरेंट डेटा है, क्योंकि सेम नाम के डिफरेंट डेटा भी हो सकते हैं ना। मतलब रंजीत है और एक और रंजीत है, उसका एस आई डी डिफरेंट भी हो सकती है ना, तो वो कौन बताएगा हमें, एक्स डिटरमाइन वाई, मतलब एस आई डी बताएगी, डिटरमाइन करेगी कि वाई को कि ये सेम डेटा है या फिर डिफरेंट डेटा है। तो एस आई डी क्या बता रही है, ये सेम डेटा शो कर रहा है, ये आपको क्या करेगा, सेम डेटा शो करेगा। इसमें लिखा भी है with the help of S I D determine the student name data is same और not and it show the same data above example, ठीक है। अब इसमें हम केसेस भी देखेंगे कि हम केस देखेंगे कि इसमें क्या-क्या बन सकते हैं। तो फोर केसेस हैं, फोर केसेस में एक केसेस तो आपका वही है सेम ये वाला, ये आपका वैलिड होगा, सेम डेटा है, तो सीधा हमने एस आई डी को देखा एंड इजीली आइडेंटिफाई कर लिया कि आपका डेटा सेम है और वैलिड। अब ये देखो इसमें दो रंजीत हैं बट एस आई डी अलग है, मतलब दो अलग-अलग रंजीत हैं, तो it is also valid, easily goes to S I D and see that name is same but data is different, ठीक है, डेटा डिफरेंट है आपका। और अब थर्ड में जाते हैं, ये भी आपका दोनों अलग-अलग हैं तो वैलिड हो ही गई। अब देखो ये देखो कभी भी देखो, कभी आपने देखा है कोई एक रोल नंबर है और दो, एक रोल नंबर दो स्टूडेंट को दिया हुआ है। आप अपने एग्जाम, अपने क्लास में देखोगे एक रोल नंबर है, एक आपका है और एक आपके दोस्त का है, क्या आपका, आपके, क्या आपका और आपके दोस्त का सेम हो सकता है? नहीं। ऐसे ही इसमें है, एक ही स्टूडेंट आईडी जो क्या है यूनिक होती है, वो दो को मिल रखी है, रंजीत को भी और वरुण को भी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो ये इसमें हम कह सकते हैं in this C the S I D से डेटा इज सेम, डेटा भले ही हमारा सेम हो बट, बट जो एस नेम है से डेटा इज डिफरेंट, जो हमारा एस आई डी है डेटा सेम कह रहा है बट और आपका एस नेम क्या है ये डिफरेंट कह रहा है, तो इट इज़ इनवैलिड। ऐसे भी देख सकते हैं, ये हमारा सेम कह रहा है और ये डिफरेंट कह रहा है, तो ये भी एक पॉइंट है। और जो मैंने आपको रोल नंबर वाली बात बताई वो भी इससे रिलेटेड है पूरी। तो ये हमारा फंक्शनल डिपेंडेंसी का थोड़ा सा मैंने इसका एक ओवरव्यू सा बताया है, जिसमें आप अपने हिसाब से अपने ऐड कर सकते हैं इसमें। तो अब इसके टाइप्स देखते हैं, फंक्शनल डिपेंडेंसी के टाइप्स क्या क्या होते हैं। हमारी टू टाइप्स की होती है, फर्स्ट ट्रिवियल और एक नॉन ट्रिवियल। ट्रिवियल एफडी मतलब फंक्शन डिपेंडेंसी। इसमें क्या होता है, सपोज हमने कोई एक्स टेंड्स टू वाई करा, इसमें क्या होगा, जो वाई है वो सबसेट होगा एक्स का। ये पॉइंट है, इस पॉइंट को आप लिख भी लेना कि x goes to y, x goes to y, then y is subset, then y is subset of x, then y is subset of x। ठीक है, एग्जांपल देख लो, S I D goes to S I D and S I D किसका ही पार्ट होगा, एस आई डी का ही। ठीक है, सबसेट वाला आपको कॉन्सेप्ट आना चाहिए, जिसको नहीं आता तो वो वीडियो जरूर देखिए, अनदर यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी आपको, तो वो जरूर देखना, क्योंकि सबसेट का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। बस इसमें मैं बता भी देता हूँ, कुछ नहीं होता, ये इसी का ही पार्ट होता है सबसेट। ठीक है, इन इस शॉर्ट फॉर्म में it is a valid always and always true, मतलब ये हमेशा मतलब वैलिड ही होगा। अभी हमने जो केसेस देखे उसमें कुछ इनवैलिड आया, एक इनवैलिड आया, बट ट्रिवियल में क्या होता है सारे वैलिड ही होते हैं, क्योंकि वो उसी का सब पार्ट होते हैं, तो वो उसको डिटरमाइन तो करेगा ही। ठीक है, एक और बात देखो, x tends to y, L H S जो लेफ्ट हैंड साइड है इंटरसेक्शन राइट हैंड साइड के क्या होगा, कभी भी इक्वल नहीं होने का आपके नल के, कुछ ना कुछ पार्ट कॉमन आएगा ही। एक ये पॉइंट हो गया। ठीक है, ये मैंने ये लिख रखा है, जो एल एच एस और आर एच एस है आपका वो कभी भी नल नहीं होने का। <clears throat> ठीक है, और एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल क्या है, S I D S name tends to S I D, इसका यदि इंटरसेक्शन करूं तो क्या मिलेगा आपको, कॉमन कौन है, इंटरसेक्शन में क्या होता है, कॉमन ही होता है, तो एस आई डी कॉमन आ गया एंड शो, ये यही हमें शो करता है कि इसका कभी नल नहीं होता। तो ये आपका ट्रिवियल था। अब बात करते हैं नॉन ट्रिवियल। नॉन ट्रिवियल में क्या होता है, it is totally opposite of trivial, totally opposite है। जो इसमें सारी कंडीशन मैंने आपको बताई वही सारी अपोजिट आप इसमें अप्लाई कर देना।
ये सबसेट था y का, ये सबसेट नहीं होने का y, सॉरी y सबसेट था x का, ये सबसेट नहीं होने का x का, नॉट सबसेट y मीन्स क्या है, x goes to y, x goes to, x goes to y and y is a not subset, y is a not subset of x, ठीक है। अब इंटरसेक्शन वाली एक पॉइंट देखते हैं, इसमें ये इक्वल होएगा नल के, जो इंटरसेक्शन हम निकालेंगे उसमें इंटरसेक्शन निकाल रहे थे वो नॉट इक्वल था नल के, इसमें नॉट नल के आपका इक्वल होएगा। जैसे S I D S name totally different है, कोई भी सबसेट का रिलेशन नहीं है, ठीक है। एस आई डी से सेमेस्टर, मतलब स्टूडेंट आई डी का सेमेस्टर सबसेट हो, हो ही नहीं सकता। हाँ सबसेट एक ये हो सकता है, जैसे कि हमने ले लिया, देखो मैंने ले लिया स्टूडेंट का फर्स्ट नेम, स्टूडेंट का फर्स्ट नेम ये इसी का ही सबसेट। इसमें हम क्या करते हैं, सारी जो नॉन ट्रिवल में क्या होता है, हमें वैलिड है इनवैलिड है, ये सारे केसेस चेक करने पड़ते हैं कि वो फंक्शनल डिपेंडेंसी में होगा या फिर वैलिड है या नहीं है। बट ट्रिवल में हमें वो सारे ट्रू ही होते हैं, सारे वैलिड ही होते हैं, उसमें चेक करने की कोई जरूरत नहीं होती, ठीक है। ये आपका ट्रिवल और नॉन ट्रिवल का कॉन्सेप्ट था। Now moving on property of functional dependency. Properties कौन कौन सी हैं ये भी आपको समझने की, मतलब ये आपने सेट थ्योरी में पढ़ा भी होगा, बट मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, नहीं तो आपने पढ़ा हुआ ही है, किसमें आपने ये डिस्क्रीट मैथ में पढ़ा होगा। तो प्रॉपर्टीज ऑफ फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या है, फर्स्ट क्या है, रिफ्लेक्सिविटी। रिफ्लेक्सिविटी में क्या होता है, if y is a subset of x then x goes to y, example S I D S I D. Reflexivity totally वही है जो मैंने ट्रिवल में बताया था कि y आपका क्या होगा, सबसेट होगा x का, मतलब रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी ट्रेवल ही मान लो, जो ट्रेवल में लिखोगे वही रिफ्लेक्सिविटी में आएगा कि y आपका क्या होता है, सबसेट होता है x का। अब बात करते हैं ऑगमेंटेशन की। If x goes to y then x z goes to y z, मतलब ऑगमेंटेशन में हम कोई भी एक ऐसी चीज ले सकते हैं जो बोथ साइड डिटरमिनेंट और डिटरमाइंस दोनों में हम ले सकते हैं उसको। जैसा मैंने इसमें जेड ले लिया, दोनों में क्या ले लिया, जेड ले लिया, मतलब जैसे मेरे पास था स्टूडेंट की आईडी और स्टूडेंट का नेम था मेरे पास, तो मैंने क्या करा, स्टूडेंट की आईडी में फ़ोन नंबर अटैच कर दिया और स्टूडेंट के नेम के साथ ही फ़ोन नंबर अटैच कर दिया, तो ये हमारा क्या हो गया, ऑगमेंटेशन हो गया। अब थर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड हमारा था ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव में क्या होता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे बहुत यूज होएगा, जो मैं सारी प्रॉपर्टी बता रहा हूँ आगे आगे में इसका बहुत मेन रोल है, तो इसको जरूर ध्यान से समझना। ट्रांजिटिव में क्या है, if x goes to y and y goes to z then x goes to z, मतलब x से आप y जा रहे हो एंड देन y से फिर वो आप z जा रहे हो, तो डायरेक्टली x से z भी तो जा सकते हो, ये आपकी ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी होती है।
इसमें आप एक और चीज़ देखो, देखो एग्जांपल से देखो, एस आई डी मतलब स्टूडेंट की I D goes to student name and student का नेम गोज टू सिटी। तो स्टूडेंट की आईडी से सिटी का पता लगाया जा सकता है, मतलब student ID goes to city, ये आपका क्या होगा, वैलिड होगा। इसमें एक चीज़ बात याद रखना कि जो इसमें कुछ चीज़ कॉमन भी होनी चाहिए। आप देख रहे होंगे वाई वाई कॉमन है, स्टूडेंट का नेम नेम कॉमन है, दो चीज़ में आपका एक, एक चीज़ क्या होनी चाहिए, कॉमन होनी चाहिए, तो वो आपका क्या होगा, ट्रांजिटिव। यूनियन, सिंपली यूनियन, जैसे x goes to Y and x goes to Z, तो x goes to Y Z भी हो सकता है, यूनियन कर दिया दोनों का। डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन में क्या होता है, x goes to Y Z है, देन हम इसको कैसे लिख सकते हैं, x goes to Y and x goes to Z, x goes to Y and x goes to Z, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। We can write this और नॉट, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक्स, अब इसको मैंने अपोजिट कर दिया, मतलब वाई जेड ऐसे था, मतलब मैंने वाई जेड को ऐसे कर दिया और एक्स इस साइड आ गया, एक्स वाई मैंने ऐसे ले लिया और जेड इधर आ गया। तो इसमें क्या करा, क्या ऐसे लिख सकते हैं एक्स से जेड और वाई से जेड? नहीं, क्योंकि एक्स और वाई बोथ आर, बोथ क्या है, मिलकर जेड को मिल बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता। बस डिकम्पोजिशन में किसी एक सिंगल से हम डबल को अलग अलग कर सकते हैं, ये बात ध्यान रखना। अब बात करते हैं सिक्स्थ की। इसमें क्या होता है, x goes to Y and W Y goes to Z, then हम इसको कैसे ले सकते हैं, डब्ल्यू एक्स, डब्ल्यू एक्स। इसमें हमने क्या करा, वाई को रिमूव कर दिया। जो, जो इसमें हम क्या करेंगे, जो आपका सूडो ट्रांजिटिविटी है, इसमें क्या करेंगे, जो वाई है इसको क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो W X goes to Z. किसी भी कॉमन पार्ट को रिमूव करने के लिए सूडो ट्रांजिटिविटी का यूज करते हैं। तो ये आपका सिक्स्थ हो गया। Now moving on seven, seventh क्या है, कंपोजिशन। कंपोजिशन में क्या है, X goes to Y and Z goes to W. हम क्या करेंगे इसमें, X goes to, X goes to Y है ना, तो क्या करेंगे, जो एक्स है और जेड गोज टू डब्ल्यू, इसको ऐड करेंगे, इसमें वाई और डब्ल्यू क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो एक्स जेड यहाँ से हो गया, वाई डब्ल्यू यहाँ से हो गया, तो एक कंपोजिशन का होगा। तो ये आपकी कुछ प्रॉपर्टी थी, ये जरूर ध्यान से देखना। अब हमारा एक नया टॉपिक क्या है, canonical cover in D B M S. इसका दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। Simplified and reduced version of the given set of functional dependency, मतलब एक रिड्यूस्ड फॉर्म प्रोवाइड कराता है फंक्शनल डिपेंडेंसी की, also known as a irreducible set, irreducible set भी इसको कहते हैं। कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या है, working with the set containing extraneous function dependency increase the computation time, increase करता है आपका कंप्यूटेशन टाइम को, एंड रिमूव करता है एक्स्ट्रा फंक्शनल डिपेंडेंसी। जो भी एक्स्ट्रा फंक्शन डिपेंडेंसी है उसको क्या करता है, रिमूव करता है और इंक्रीज करता है आपके कंप्यूटेशन टाइम को। मतलब जब फंक्शन डिपेंडेंसी कम हो जाएगी वो फास्ट हो ही जाएगा। सेकंड क्या है, closure of canonical cover equal होता है आपका इनिशियल फंक्शनल डिपेंडेंसी के सेट ऑफ क्लोजर से, ठीक है, वही है। थर्ड क्या है, not equal, not unique, more than one cover also possible.
यूनिक नहीं होता और मोर देन एक कवर में ऑल्सो पॉसिबल है। ये एडवांटेज की एडवांटेज क्या क्या होगी, रिड्यूस द कंप्यूटेशन टाइम, वही रिड्यूस द कंप्यूटेशन टाइम जो मैंने अभी बताया कैरेक्टरिस्टिक में। तो आप ऐसे आप लिख सकते हो, कैनोनिकल कवर के बारे में दिया आता है लिखने के लिए। अब इसमें एक वर्ड यूज हो रखा है एक्सट्रेनियस एट्रीब्यूट। क्या होता है, A goes to B, attribute which can be safely removed without changing constant implement by F. Safely remove करता है, बस इतना आप समझ लीजिए। एक्सट्रेनियस एट्रीब्यूट में क्या करता है, ये सेफली रिमूव करता है विदाउट किसी भी चेंज करे कांस्टेंट को, इम्प्लाइड बिना किसी आपके फंक्शन डिपेंडेंसी को चेंज करे हुए ये क्या कर देता है, आपके रिड्यूस कर देता है फंक्शनल डिपेंडेंसी को। तो ये आपका क्या होता है, एक्सट्रेनियस, एक्सट्रेनियस एट्रीब्यूट। अब इसके कैनोनिकल कवर के थोड़े एग्जांपल देखते हैं, कैसे मिनिमाइज करते हैं, इसको मिनिमाइज भी कहते हैं, कैसे इसको मिनिमाइज करते हैं तो वो देखते हैं। मैंने एक एग्जांपल लिया जिसमें R equal A B C and मतलब एक रिलेशन दिया हुआ है, आर मतलब क्या है, रिलेशन है, और एक फंक्शन डिपेंडेंसी की हमें वो दे रखे हैं। फंक्शन डिपेंडेंसी हमारी क्या क्या दी हुई मिली है, A goes to B C, B tends to C, A tends to B, A B tends to C. ये क्या है आपका, A B tends to C. और अब देखो हमें क्या करना है, इसमें जो भी एक्स्ट्रा आपके रिडंडेंसी है, मतलब जो इसमें रिडंडेंसी है उसको रिमूव करना, जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हमें क्या करना है, रिमूव करना है। कॉमन जितने हैं उनसे हमारा काम चल जाए, इतना हमें काम करना है। तो A goes to B, B C हमारी राइट हैंड साइड में वैल्यू होगी, मतलब बी सी है, देखो जाना है, मतलब राइट हैंड साइड में जो भी होगा उसको हमें क्या करना है, सिंगल होना चाहिए, ठीक है। तो ए से बी हो सकता है, ये हमने कोई प्रॉपर्टी पढ़ी थी, याद करो, इस प्रॉपर्टी को हमने कि-, किसमें देखा था, आपके कंपोजिशन में, सॉरी डिकम्पोजिशन में। देखो ये वाली प्रॉपर्टी थी आपकी डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन में x goes to Y Z था, एक्स वाई और एक्स जेड। तो इसी प्रॉपर्टी का यूज करके मैंने क्या करा, एक ए टेंस टू बी और ए टेंस टू सी, ये एक दो बना दी। एंड then फिर इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा ए बी है वो क्या है, एक्स्ट्रा है। ए बी हमारा क्या है, एक्स्ट्रा है। नाउ अब क्या है, A B tends to C, इसमें इसको हम अलग नहीं कर सकते, ये मैंने बताया था क्यों नहीं कर सकते वो सारा कॉन्सेप्ट अभी। तो इसमें हम देखेंगे कि हमारा जो ए है वो क्या है, एक्स्ट्रा है, because B tends to C is already there, ठीक है। अब ऐसी हमारा ए टेंस टू बी, इसमें सी एक्स्ट्रा है, बाय रिमूविंग सी, हम सी को रिमूव करने के बाद ए टेंस टू बी, तो हमारा क्या निकल के आया सेट कैनोनिकल कवर का, A tends to B and B tends to C, all the condition हमारी सेटिस्फाई कर रहा है। ऐसी सिमिलरिटी एग्जांपल्स हैं। अभी मैं इसका एक, एक और एग्जांपल लेता हूँ, अभी आपको समझ नहीं आया कोई बात नहीं, मैं इसको एक बार और तरीके से बताऊंगा कि असल में जो हमारा कैनोनिकल कवर हमें मिल गया तो उसको कैसे स्टेप बाय स्टेप करते हैं। तो एक एग्जांपल लेते हैं, स्टेप बाय स्टेप कैसे सॉल्व करते हैं तो वो देखते हैं। मैंने यहाँ पे लिख भी रखा है आपके लिए। फर्स्टली हम क्या कहेंगे, राइट साइड जो सिंगल वैल्यू होनी चाहिए। फर्स्टली हमें क्या, क्या देखेंगे, जो हमारी राइट साइड है यहाँ पर, ये वाली राइट साइड, ये हमारा क्वेश्चन है, फंक्शन डिपेंडेंसी हमें दी हुई है, इसको हमें रिड्यूस करना है, मतलब हमें इसको कैनोनिकल, हमारा जो कैनोनिकल वही जो हमारे कैनोनिकल कवर में लाना है। तो देखो जो राइट हैंड साइड में क्या होनी चाहिए, सिंगल वैल्यू होनी ही चाहिए। सिंगल वैल्यू है वैलिड, सिंगल वैल्यू है ठीक है, ये इसमें आपकी सिंगल वैल्यू नहीं है, इसको सिंगल वैल्यू बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डी टेंस टू आपका टेंस टू हो जाएगा ए, डी टेंस टू हो जाएगा आपका बी, और डी टेंस टू आपका हो जाएगा सी। ठीक, इसको तो ऐसे ही रखेंगे हम, इसको हम कुछ कर नहीं सकते। और यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ A tends to B, C tends to B, और ये आपका हो गया। तो इसने हमारा फर्स्ट पॉइंट हमारा कवर कर दिया, ठीक है। अब सेकंड में देखेंगे रिडंडेंट फंक्शन की को रिमूव करना है। अब रिडंडेंट फंक्शन की को रिमूव कैसे करते हैं, अब देखो जो हमारा स्टेप टू है, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, स्टेप वन था, ये तो आप कर ही लोगे। अब स्टेप टू में हम क्या करेंगे, स्टेप टू में पहले देखेंगे वन बाय वन लेंगे, सबको वन बाय वन लेंगे। पहले मैंने ए टेंस टू बी लिया, जिसमें मैंने ए को लिया और ए का क्लोजर देखा, ए का कोई क्लोजर है। अब ए का क्लोजर क्या होता है ये सब आप सर्च करके यूट्यूब पे देख लेना, क्योंकि One Shot Video है, मैं हर एक चीज़ नहीं है कि हर एक पॉइंट एक्सप्लेन करूं, बट ऐसा है कि जो आपके पॉइंट यूज़ होंगे मैं वो जरूर बताऊंगा, बट आपको फुल कॉन्सेप्ट यदि समझना है तो आप लॉन्ग वीडियो जरूर देखना, कोई भी यूट्यूब पर आपको मिल जाएंगी। तो क्लोजर में असल में हम क्या करते हैं देखते हैं, जैसे आपका ए टेंस टू बी है तो मतलब ए को देखो, ए आपका कहीं है ही नहीं, तो क्लोजर में एक तो खुद होता ही है वो, और इसमें और कोई है नहीं, तो ये मतलब हमारा ए बी जो है इसको तो हमें रखना ही पड़ेगा अपने सेट में, क्योंकि इसका और कोई क्लोजर हमें मिला नहीं जिससे हम इसको ले सकें। अब देखो सी से B, C tends to B, C का देखेंगे, सी का कोई क्लोजर है, खुद सी तो है ही, सी का कोई भी, सी का भी कोई क्लोजर नहीं है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है सेट में रखना, क्योंकि इसका कोई और क्लोजर है ही नहीं। अब डी से ए, अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट जरूर ध्यान से देखना, डी का कोई क्लोजर है, डी तो खुद है ही, पर डी से हमें बी भी मिल रहा है एंड सी भी मिल रहा है और बस और कोई नहीं मिल रहा है। तो डी का जो क्लोजर है आपका, डी का क्लोजर में हमें डी, बी और सी मिल रहा है, और बी से देखो, बी से कुछ है नहीं, सी से कुछ है, सी से फिर बी आ रहा है, ठीक है, इस तक नहीं पहुंच पा रहे, इसमें हमारे क्लोजर तो मिले बी और सी, बट इसमें एक प्रॉब्लम क्या हुई, हम इसके क्लोजर तक नहीं पहुंच पा रहे, मतलब डी ए हमें नहीं मिल रहा है किसी भी, बी से, मतलब बी से कोई रोल नहीं है, सी से बी जा रहे हैं और डी से बी जा रहे हैं, मतलब डी से ए किसी वे में नहीं मिल रहा, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, इसको हम सेट से नहीं निकाल सकते। डी का क्लोजर दोबारा देखेंगे, डी तो आएगा ही और एक ए आएगा, बी को जिसको हम देख रहे हैं उसको नहीं कंसिडर करते, सी भी आएगा और ए से बी, बी भी आ जाएगा, बस और तो सारे कवर हैं ही। अब इसमें ध्यान से देखो, इसमें हमें क्या मिला, बी मिल गया, मतलब डी के क्लोजर में हमें इसी का ही एक एलिमेंट जिससे ये बन रहा है ये हमें मिल चुका है, तो इसको हम रिडेंस कर देंगे, मतलब इसको हम यूज नहीं करेंगे अपनी सेट में। एक हमें मिल गया, अब इसको अपने सेट से हम क्या करेंगे, हटा देंगे, इसको काउंट भी नहीं करेंगे। अब डी से दोबारा सी देखेंगे, डी से सी में क्या है, डी का क्लोजर देखो, डी का क्लोजर क्या है, डी है, एक तो डी है आपका खुद ही आएगा और ए भी आपका आ जाएगा डी क्लोजर में, ए से आपका बी भी आ जाएगा, कंपलसरी है डी टेंस टू सी। तो अब इसमें हमारा निकल के क्या, to B, C tends to B, D tends to A और डी टेंस टू सी, और एक और, एक और रह गया आपका ए सी जरूर रह गया, ए सी से डी। तो ए सी का क्लोजर देखेंगे, ए सी तो खुद होएगा ही, एक बी होएगा, बी तो होएगा ही, और इसको भी अपने उसमें लिखना बहुत कंपलसरी है, तो इसको भी ए सी डी जरूर लिखेंगे। तो इस दो स्टेप को करने के बाद हमारे पास ये आता है, हमारा एक सिर्फ ये डिलीट हुआ है, रिडेंस हुआ है। तो ये, ये सारा वही प्रोसेस है जो मैंने अभी आपको बताया, तो जिस करके वीडियो को, वीडियो को पॉज करके यहाँ से देख सकता है। तो ये मैंने सब कुछ लिख रखा है, इसमें देखेंगे कि फर्स्ट कौन सा क्लोजर है, सारा लिख रखा है। अब, अब इसके बाद देखो स्टेप थ्री, स्टेप थ्री जो आपका है वो आपकी फाइनल है। स्टेप थ्री मतलब फाइनल है, जिसमें हम क्या करेंगे, अब लेफ्ट साइड में हम देखेंगे कि कोई एट्रीब्यूट या फिर वैल्यू बना है, बनना है या फिर नहीं। मतलब देखो जैसे कि आपका लेफ्ट साइड में कोई सिंगल होना चाहिए, मतलब एक सिंगल आपका होना चाहिए, और यहाँ पर क्या है, सारे सिंगल हैं बट ये नहीं है। तो इसको क्या करेंगे, A C tends to D है। स्टेप थ्री में हमें सी को रिमूव करना है, सी स्टेप थ्री में हम क्या करेंगे, सी को रिमूव करना है, तो ए का क्लोजर, ए का क्लोजर इक्वल डी का क्लोजर निकालेंगे, ए भी आएगा। तो इसमें सी आ जाता तो सी को हम क्या करते, रिमूव कर सकते हैं, बस सी नहीं आया। अब सी का क्लोजर देखूंगा मैं, सी के क्लोजर में खाली सी आ रहा है, देखो सी के क्लोजर हम देखेंगे सी आ रहा है और कुछ आ ही नहीं रहा है। और यदि इसमें ए आ जाता तो हम ए को रिमूव कर देते और सी और डी रख लेते। अब तो हमें ए सी और डी ही रखना पड़ेगा, तो मतलब हमारा और सारे तो ओके हैं, बट इसमें प्रॉब्लम थी, ये भी हमारा ओके होगा क्योंकि हम किसी को हटा नहीं सकते, कोई भी क्लोजर में नहीं आ रहा है। तो ये हमारा ऐसे हम मिनिमल या फिर आपका कैनोनिकल कवर निकाल सकते हैं, ये आपका कंप्लीट होता है। टॉपिक है नॉर्मलाइजेशन। हमारी नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, normal form. Normal form means आपका normal form are simply stage of database design with each stage applying more strict rule to the type of information which can be stored in table. मतलब हम कुछ जो टेबल में डेटा स्टोर करेंगे उस टेबल का अरेंजमेंट कैसे होएगा, मतलब उसमें हम कैसे उसको ज्वाइन, कैसे उसमें मल्टीपल वैल्यूज़, मतलब बहुत सारे कॉन्सेप्ट है वो देखेंगे। और ये स्ट्रिक्ट होता है कंपेरेटिवली और अदर के कंपेरेटिवली में। और इसमें हम इसके टाइप्स भी बहुत सारे हैं, इसके टाइप्स हैं जैसे आपका हो गया one N F, two N F, three N F and B C N F, ये सारे इसमें हम देखेंगे। और normal form is the method to normalise the relation in database. ये मेथड है जो नॉर्मलाइज करता है रिलेशन को किसके डेटाबेस में। And normal form are based on functional dependency among the attribute of a relation. इसमें, इसमें क्या होता है, काफ़ी सारी इसमें प्रॉब्लम क्रिएट होती है। हम एक नॉर्मल टेबल को देखते हैं, उसमें इंसर्शन एनोमलीज, अपडेट एनोमलीज, ऐसे काफ़ी सारी डिलीशन एनोमलीज, ये प्रॉब्लम होती है। मतलब किसी, किसी टेबल में हमें कुछ इंसर्ट करना है तो काफ़ी सारी चीज़ नल हो जाती हैं, और कुछ इंसर्ट करने के बाद कुछ और प्रॉब्लम क्रिएट आती है, जैसे अपडेशन की प्रॉब्लम आ गई। तो ये सारी चीज़ों को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, one N F, two N F, three N F, ये सारे देखेंगे अभी इसके टाइप्स को। तो ये आप नॉर्मल फॉर्म में यहाँ देख सकते हो क्वांटम में से। अब इसके टाइप्स देखते हैं। इस पर जाने से पहले हमें देखते हैं फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी और पार्शियल डिपेंडेंसी क्या होती है। छोटा सा बताऊंगा, इसमें आपको पूरा समझ आ जाएगा। कोई टेबल है ए बी सी, जिसमें एक नेम है, उसका फिर मतलब आपकी लास्ट नेम क्या लो, और उसकी एक एज कॉलम है। इस फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी में क्या होता है, जो ए और बी, मतलब ए बी से आप किसको डिटरमाइन कर रहे हो, सी को। सुमन जैन जो है वो टेन इयर्स ओल्ड है, तो ए बी से किसको डिटरमाइन करा, सी को। सी को डिटरमाइन नहीं कर सकते, या बी से सी को डिटरमाइन नहीं कर सकते कि खाली जैन से हम डिटरमाइन कर लें कि जो जैन है उसकी एज कितनी है, मतलब सुमन जैन की जो एज है वो टेन है, ऐसे डिटरमाइन नहीं कर सकते, क्योंकि जैन और कोई हुआ उसकी भी आ जाएगी। मैं यहाँ पे एक, एक और ले लेता हूँ, या और रिक्वायरमेंट है इसकी, फिर क्या होएगा, तो इसलिए फुल फंक्शनल में क्या होता है, वो कोई भी दो के कॉम्बिनेशन से किसी एक थर्ड को डिटरमाइन करता है, ये आपका फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी है। पार्शियल डिपेंडेंसी में क्या होता है, मैंने कोई भी मतलब ये ले ली, रोल नंबर ले लिया, क्लास ले ली, एज ले ली टेबल में, ये रोल नंबर ये क्लास है और एक एज है, तो मतलब मैं क्लास से भी एज को डिटरमाइन कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आने की। रोल नंबर से भी मैं किसी क्लास को या फिर एज को डिटरमाइन कर सकता हूँ, तो ये आपकी पार्शियल डिपेंडेंसी होगी, किसी पर भी डिपेंड नहीं होती। फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी दो के कॉम्बिनेशन से ही किसी एक तीसरे को आपको डिटरमाइन करेगी। ये आपका एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था जो आपको इंपॉर्टेंट आपके आगे रोल प्ले करेगा बहुत सारे, तो ये था। अब इसके टाइप्स देखते हैं। फर्स्ट आपका टाइप क्या है, वन एन एफ।
वन एन एफ क्या होता है, मतलब फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म क्या होती है आपकी। नॉर्मल फॉर्म मैंने बता दिया, किसी भी टेबल में रिडंडेंसी को बिल्कुल जीरो करने के लिए हम नॉर्मल फॉर्म्स यूज़ करते हैं। कोई भी जैसे एनोमिनीज आपकी क्रिएट होती हैं उनको हटाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, फर्स्ट मतलब नॉर्मल फॉर्म्स का यूज़ करते हैं। और इसका इसका भी स्टेप है, जैसे फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म को पहले सेकंड में, फिर सेकंड को थर्ड में, और थर्ड में जाने से पहले पहले सेकंड और फर्स्ट को कंप्लीट करना होगा। ये एक इसका रूल भी है। तो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म को देखते हैं, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म आपकी होती क्या है। तो ऐसे देखो, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म आपकी table should not contain any multi valued attribute. First normal form में हमें क्या याद रखना है कि टेबल कंटेन नहीं करनी चाहिए कोई भी multi value attribute. Multi value attributes मतलब कोई भी, मतलब जैसे कि A tends to to B, देखेंगे इसका पूरा कॉन्सेप्ट है आपका मल्टी वैल्यूड का, इसका एक पूरा टॉपिक है, तो इसको ध्यान से समझना। देखो जैसे कोई आपको टेबल दी हुई है, स्टूडेंट टेबल है, इसमें आपका रोल नंबर, नेम, कोर्सेज है, ये आपकी वन एन एफ फॉर्म में नहीं है। इसमें आप देख भी रहे होंगे मल्टी वैल्यूड क्या होता है, ये होता है मल्टी वैल्यूड जो आपका रोल नंबर है और आपका एक कोर्स है, मतलब रोल नंबर एक आपका कोर्स मतलब सी लैंग्वेज में भी है और रोल नंबर वन ही सी प्लस प्लस में भी है, तो ये मल्टी वैल्यूड हो गया और एक ही कॉलम में एग्जिस्ट नहीं कर सकता, ये एक ही कॉलम में एग्जिस्ट नहीं कर सकता वन एन एफ फॉर्म में। अब इसका और मतलब इसका यूज़ हम फोर एन एफ या फाइव एन एफ में भी करेंगे। तो इस वन, वन, वन एन एफ में क्या है, ये एक ही कॉलम में आपका है, ऐसा नहीं हो सकता, तो ये मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट है। तो ऐसी सेकंड, सेकंड तो सही है, थर्ड, थर्ड में क्या है आपका जो सी लैंग्वेज है और डी बी एम एस है वो भी एक में ही है। तो इसको, इसको मेथड हम तीन मेथड देखेंगे कि कैसे कैसे इसको हम लिख सकते हैं। बहुत आ-, सारे जितने भी हैं सारे वैलिड हैं, कोई किसी में दिक्कत नहीं, कैसे भी आप इसको लिख सकते हैं, बट ऐसे नहीं लिखना। तो थर्ड मेथड मतलब त-, तीन मेथड आप ही कन्वर्ट करने के लिए वन और हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो वन वन मतलब दो बार लिख लिया, साई साई, एक सी में है एक सी प्लस प्लस है, मतलब दो- है तो सेम ही, एक सी में एक सी प्लस प्लस में है, ऐसे सेकंड तो आपका सेम ही है। थर्ड क्या था ओंकार, ये सी में है और ओंकार ही डी बी एम एस में भी है। इसमें आपकी प्राइमरी की क्या होगी, प्राइमरी की आपकी क्या होगी, रोल नंबर और कोर्स, क्योंकि दोनों क्या है यूनिक आईडी है, मतलब दोनों क्या है कैंडिडेट की है, तो प्राइमरी की आपकी रोल नंबर और कोर्स होगी। तो एक मेथड तो ये होगा इसको रिप्रेजेंट करने का। और एक और मेथड है, उससे, उससे पहले हम एक और चीज़ देखेंगे जो आपकी जैसे अननॉर्मलाइजेशन फॉर्म है कोई भी टेबल की, जैसे ये थी, इसको वन एन एफ में करेंगे, फिर टू एन एफ में, थ्री एन एफ में। वन एन एफ में क्या करते हैं, split compose, composite and multi valued attribute, and second में क्या करते हैं remove partial dependency, and third में क्या करते हैं रिमूव ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। तो अभी इसका मेथड देखते हैं।
ये आपका सेकंड मेथड है। इस मेथड में क्या है, आपका रोल नंबर है, नेम है, कोर्स वन और कोर्स टू। मतलब यहाँ पे हमने क्या करा, उसमें पहले तो कोर्स में ही मतलब एक अलग लाइन में बता दिया, इसमें आगे कोर्स वन और कोर्स टू, जितने भी आपके कोर्स होंगे उसको लिख देंगे। बट इसमें प्रॉब्लम क्या आ जाएगी, अब जो हर्ष था इसके पास तो सिर्फ जावा ही थी, कोर्स टू और मतलब जो अदर कोर्सेज है उसमें सारी क्या फिल होंगी, नल, क्योंकि इसके पास और कुछ है ही नहीं। एक ये प्रॉब्लम आएगी, नहीं तो और कुछ में प्रॉब्लम नहीं है। जितने भी कोर्सेज जिसके हैं उतने सब इसके कॉलम बनाएंगे कोर्सेज के, और उसको C, C plus plus, C, D B M S, और तो सारा आपका सेम रहेगा ही। बस यहाँ डेटा की डुप्लीकेसी थोड़ी कम हो जाएगी, एक ये है और कुछ नहीं। अब इसका थर्ड मेथड देखते हैं। थर्ड मेथड देखने से पहले इसमें एक और चीज़ है, इसकी प्राइमरी की। इसकी प्राइमरी की कौन सी होगी, इसकी रोल नंबर, ठीक है। अब, अब इसके बाद क्या होगा, अब आपकी थर्ड मेथड क्या है, हम क्या करें, टेबल को अलग-अलग बना दें, रोल नंबर और नेम की टेबल इधर, बट एक चीज़ कॉमन जरूर रखें, मतलब रोल नंबर तो कॉमन रखना ही पड़ेगा क्योंकि उसको एक्सेस करने के लिए एक चीज़ तो कॉमन रखेंगे ही। तो एक रोल नंबर नेम, एक रोल नंबर एक कोर्सेज, मतलब रोल नंबर को एक कॉमन रख लिया जो ये एज अ वर्क करेगा फॉरेन की। अब फॉरेन की और प्राइमरी की क्या होता है, कैसे उसका कॉन्सेप्ट कैसे लिंक होती है, वो आप यूट्यूब पर जरूर देख सकते हैं, तो डिटेल में होगा वहाँ से आप देख सकते हैं। तो फॉरेन की आपका एज अ वर्क करेगी ये वाली टेबल, और ये प्राइमरी की है आपकी है जिसको रेफरेंस के लिए ये यूज़ करेगी। तो ये साई हर्ष ओंकार, यहाँ पे मैंने क्या करा, यहाँ पर मैंने डेटा की डुप्लीकेसी, मतलब डुप्लीकेसी नहीं कह सकते, मतलब एक तरीके से मैंने इसको क्या करा, एक दूसरी टेबल में इसको कॉन्स्टेंसी को फास्ट करने के लिए मैंने क्या करा, एक्सेस पावर को इसको अलग टेबल में लिख दिया। तो रोल नंबर वन और वन, सी और सी प्लस प्लस आपके ऐसे आगे, सेकंड में जावा, थर्ड में सी, थर्ड में डी बी एम एस। जो रिपीटेशन थी वो मैंने यहीं पे लिख दी, ओनली वही डेटा है जो हमें एक्सेस करना है। मतलब रोल नंबर वन को मुझको उस कोर्स में अब एक्सेस करने के लिए रोल नंबर पे जाकर इस कोर्स और इस कोर्स में जाके मिल सकता है। तो इसकी प्राइमरी की आपकी, इस टेबल की प्राइमरी की क्या होगी, रोल नंबर प्लस कोर्स, और आपकी फॉरेन की क्या होगी, रोल नंबर ही। ये आपकी, इसको हम बेस टेबल भी कहते हैं। इसकी प्राइमरी की क्या होगी, रोल नंबर। तो इसको हम जो है रिप्रेजेंटेशन है, ये गुड रिप्रेजेंटेशन होता है आपका किसी भी टेबल का रिप्रेजेंट करने के लिए। ये आपकी फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म होगी, आप किसी फॉर्म में लिख सकते हैं जो आपको ईजी लगे। अब बात करते हैं सेकंड नॉर्मल फॉर्म की। सेकंड नॉर्मल फॉर्म में क्या होएगा, टेबल और relation must be in first normal form. इसमें इसके दो पॉइंट हैं जो मेन है, क्या है, टेबल और रिलेशन आपके मस्ट जरूर है फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में तो होना ही चाहिए वो, मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कि दो चीज़ आपकी एक ही कॉलम में आ रही हो, मतलब मल्टी वैल्यूड नहीं होना चाहिए। All the non prime attribute should be fully functional dependence on condition key, on candidate key, sorry condition की नहीं कैंडिडेट की। All the non prime attribute should be fully functional dependency on candidate key.
जो सारी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट है वो फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंट होनी चाहिए किस पर, कैंडिडेट की पर। अब जो ये कॉन्सेप्ट है इसको हम अभी टेबल में जब एग्जांपल सॉल्व करेंगे तब देखेंगे। इससे पहले जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपकी टर्म्स वो मैं सारी बताऊंगा। एक है आपका प्राइम एट्रीब्यूट किसे कहते हैं और नॉन प्राइम एट्रीब्यूट, मतलब की और नॉन की। प्राइम एट्रीब्यूट क्या होते हैं? If an attribute is the part of a key, वो एट्रीब्यूट जो पार्ट है की का, then that attribute is called a prime attribute. जो की का पार्ट है वो आपके प्राइम एट्रीब्यूट कहलाएंगे और जो नहीं होंगे वो आपके क्या कहलाएंगे, नॉन प्राइम एट्रीब्यूट। जैसे देख लो इसमें कैंडिडेट की कौन कौन सी है, नेम है, रोल नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, ये सारी क्या होंगी प्राइम एट्रीब्यूट, और सारी क्या होंगी नॉन प्राइम। ऐसे इसमें देख लो जो आपका रिलेशन है A B C D E F है, इसमें आपकी प्राइम आपकी कैंडिडेट की क्या है, मतलब की क्या है, सी और ई, ये आपके प्राइम एट्रीब्यूट, और जो सी और सी और ई को छोड़ के आपके क्या बचे ए बी डी एफ, ये सारे क्या होंगे आपके प्राइम नॉन प्राइम एट्रीब्यूट। ये prime attribute non prime attribute को मैंने बता दिया। और कैंडिडेट की कैसे फाइंड करते हैं, किसी भी यदि ऐसे रिलेशन दिया हुआ और ऐसे आपके फंक्शन डिपेंडेंसी दी हुई है तो इसको भी हम आगे बढ़ेंगे जिससे आपको इजीली फाइंड कर सकें कोई भी कैंडिडेट की। तो ये प्राइम और नॉन प्राइम एट्रीब्यूट के बारे में थोड़ा सा एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी। वापस से टॉपिक टॉपिक के ऊपर आते हैं, सेकंड नॉर्मल फॉर्म। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि इसको कैसे हम करेंगे। In the second normal form all non key attribute are fully function depend on the primary key. जो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में है जो ऑल सारे नॉन की एट्रीब्यूट हैं फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंट होते हैं किस पर, प्राइमरी की पर। अब एग्जांपल देखो, एग्जांपल में मैंने क्या करा, एक बुक ऑर्डर टेबल ले ली, जिसमें आपका एक ऑर्डर नंबर है, एक टाइटल है, क्वांटिटी है और यूनिट प्राइस है, मतलब कोई भी बुक कर रहे हैं ऑर्डर। इस टेबल को पहले सबसे पहले फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। एंड देन सेकंड में क्या करते, सेकंड में हम क्या करते हैं, उसमें क्या करेंगे हम रिमूव करेंगे पार्शियल डिपेंडेंसी। अब पार्शियल डिपेंडेंसी क्या होती है वो सारे देखेंगे। तो देखो second normal form is based on the concept of full functional dependency. ये बेस्ड होती है फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी, मतलब फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी मैंने अभी बताया कि उसमें भी दो को मिलके कोई एक तीसरा डिटरमाइन होता है। तो सेकंड नॉर्मल फॉर्म किससे बेस्ड होती है, concept of full functional dependency is a fully functional dependency if removal of any attribute A from X means that the dependency does not hold any more. वही है जैसे ए से डिटरमाइन कर रहा है एक्स को, देखो जैसे फुली फंक्शनल में था ए, ए गोज टू सी, तो ये नॉट इक्वल होगा, ठीक है, बट ये आपका क्या होगा, वैलिड होगा, क्योंकि ये दो मिलकर एक तीसरे को डिटरमाइन कर रहे हैं और इसमें तीन तो आपकी होनी चाहिए, ठीक है। ये मैंने फुली फंक्शनल डिपेंडेंसी और पार्शियल डिपेंडेंसी इसी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए बताई थी।
तो हमारी ये टेबल है। अब देखो it is not in two two N F because it hold the partial function. इसमें हम इस मैंने अभी बताया सेकंड एन एफ में हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं पार्शियल डिपेंडेंसी को एंड फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी। तो इसमें हम देखो देख रहे होंगे जो टाइटल है, टाइटल जो आपका है इससे हम यूनिट प्राइस को एक्सेस कर सकते हैं इजीली। अब हमें ये पता है जावा, जावा का यूनिट प्राइस एक्सेस कर सकते हैं 275, इजीली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आने की। बट क्वांटिटी से यूनिट प्राइस नहीं कर सकता, कितनी क्वांटिटी यूनिट प्राइस, नेम से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो उसको यूनिट प्राइस को, ठीक है। और ये आपको ये जो मैंने अभी बताया टाइटल से आप यूनिट प्राइस को आप एक्सेस कर सकते हो, ये क्या है, पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी। जैसे क्लास से हम एज को एक्सेस कर लेते थे, ऐसे ही टाइटल से हम यूनिट प्राइस को एक्सेस कर लेंगे, ये आपका क्या है, पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी। और, और देखो जैसे आपका ये है ऑर्डर, ऑर्डर नंबर और टाइटल दोनों के कॉम्बिनेशन से ही हम उसकी क्वांटिटी को फाइंड कर सकते हैं। ये आपका क्या होगा, फंक्शनल डिपेंडेंसी। खाली ऑर्डर से क्वांटिटी को नहीं कर सकते, ना ही टाइटल से क्वांटिटी को कर सकते हैं, ठीक है। ये एग्जांपल है, ये या तो आप याद करो या फिर इसको समझ के करना तो इजीली रहेगा, याद करोगे तो बहुत मुश्किल होएगा, ठीक है। ऑर्डर और टाइटल से ही आप क्वांटिटी को एक्सेस कर सकते हो और खाली टाइटल से क्वांटिटी को नहीं, ठीक है। तो ये आपका मैंने इसमें बता दिया फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी और पार्शियल फंक्शनल डिपेंडेंसी। तो इसमें दो टेबल बनेंगी, एक फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी और पार्शियल डिपेंडेंसी की, अलग-अलग टेबल बनेगी। तो इसको हम डिकम्पोज कैसे करेंगे, मतलब इसको सही कैसे करेंगे, तो देखो कि इसको इसकी अलग टेबल बना लेंगे ऑर्डर, टाइटल और क्वांटिटी की, और एक टाइटल और यूनिट प्राइस, टाइटल और यूनिट प्राइस की। जो भी डुप्लीकेसी होगी उसको, उसको सिर्फ एक ही टाइम लिखेंगे क्योंकि डुप्लीकेसी अलाउड नहीं है। तो जैसे इसमें कंप्यूटर नेटवर्क था, जावा आपका एक बार ही था, कंप्यूटर नेटवर्क आपके दो बार थे, डीबीएमएस भी आपका दो बार था, सबको एक एक बार लिखा और उसका यूनिट प्राइस भी आपका दो बार ही था, तो उसको भी एक बार लिख के कि आपकी एक टेबल बन गई पार्शियल फुल डिपेंडेंसी की, एक फुल फंक्शनल डिपेंडेंसी की। तो ये आपकी डिकम्पोजिशन होगी, ये आपकी सेकंड नॉर्मल फॉर्म यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब मूव को अब करते हैं थर्ड नॉर्मल फॉर्म को। जो हमारी थर्ड नॉर्मल फॉर्म है इसमें क्या होता है, हम रिमूव करते हैं ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। अब मैंने ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी बताई थी, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी क्या होती है, जैसे x गोज टू वाई है and y goes to Z है, तो x गोज टू z, ये हम कर सकते हैं किसमें, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी में। इसी को हमें रिमूव करना है, ये नहीं होना चाहिए, इसी चीज को हमें क्या करना है, रिमूव करना है। तो देखो थर्ड नॉर्मल फॉर्म में क्या है, a relation is in third normal form if it is in second normal form, वो सेकंड नॉर्मल फॉर्म में आपका होना चाहिए, and non prime attribute functional dependent on other non prime attribute.
ठीक है। और third normal form is use to reduce the data duplicacy, data duplicacy को रिड्यूस करते हैं, सारी करते हैं वैसे तो। It is also use to achieve the data integrity, achieve करते हैं डेटा इंटीग्रिटी को। If there is not transitive dependency for non prime attribute then the relation must be in third normal form. यदि उसमें ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होगी तो आपका वो थर्ड नॉर्मल फॉर्म में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। एक और चीज़ में मेन देखेंगे, a relation is in third normal form if it is hold at least one of the following condition. ये कंडीशन तो फॉलो ही, मतलब फॉलो ही करेगा for every non trivial functional dependency. Non trivial dependency मैंने आपको बताया था कि जो आपका वाई है ये सबसेट नहीं होता एक्स का। क्या है, first X is, is a super key and second Y is a prime attribute such as element of Y is part of some candidate key. तो ये सारी चीज़ हम अभी टेबल में देखेंगे कि कैसे शो करते हैं कैसे नहीं। तो एक एम्प्लॉय डिपार्टमेंट लोकेशन टेबल है, जिसमें एम्प्लॉय नंबर है, एम्प्लॉय नेम है, सैलरी है, डिपार्टमेंट नेम है, डिपार्टमेंट की लोकेशन है। ये यहाँ तक है टेबल। अब देखो क्या है, table not in third normal form because it hold the transitive dependency. ये होल्ड कर रही है ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी को, मतलब X Y and Y Z and X से जेड इजीली एक्सेस हो रहा है। अब इसमें कैसे देखेंगे, ये यही चीज़ तो मैंने अभी आपको बता दी। अब इसमें कैसे देखेंगे वो देखो, मतलब एम्प्लॉय नंबर और डिपार्टमेंट नंबर, एम्प्लॉय नंबर और डिपार्टमेंट नंबर जो आपका है, एम्प्लॉय नंबर, डिपार्टमेंट नंबर और डिपार्टमेंट लोकेशन, एम्प्लॉय से डिपार्टमेंट नेम कर सकते हो और डिपार्टमेंट नेम से डिपार्टमेंट की लोकेशन कर सकते हो, बट डायरेक्टली हम एम्प्लॉय नंबर से डिपार्टमेंट की लोकेशन भी कर सकते हैं। यही, ये आपका नहीं होना चाहिए, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, डिकम्पोज करेंगे। डिकम्पोजिशन में हम इसको क्या करेंगे, दो इसमें टेबल बनाएंगे, एक टेबल वन होगी और एक आपकी टेबल टू होगी। तो फर्स्ट टेबल में क्या करेंगे, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय और डिपार्टमेंट, मतलब एम्प्लॉय डिपार्टमेंट की टेबल बनाएंगे जिसमें आपका एक एम्प्लॉय नंबर होगा, डिपार्टमेंट नेम होगा और एम्प्लॉय का नेम और एक सैलरी। ये आपके चार पार्ट आएंगे, employ number, employ name, salary और डिपार्टमेंट नेम। और इसको लिंक करने के लिए हम एक चीज इसमें कॉमन रख लेंगे, जो आपका क्या होगा, डिपार्टमेंट का नेम। डिपार्टमेंट का नेम हम कॉमन रख लेंगे जिससे कि उसको हम आगे एक्सेस कर सकें, ठीक है। तो ये आपकी सारी एंट्री फिल हो जाएंगी, जो भी आपकी डुप्लीकेसी होगी उसको रिमूव करेगा, मतलब जो यूनिक होगा उसको एक बार ए वन टाइम लिखेगा। तो ये सारी एंट्री आपकी फिल हो जाएंगी टेबल वन में, और as a table two department location की बन जाएगी टेबल टू में। तो नाउ टेबल आपकी कन्वर्ट होगी थ्री एन एफ की फॉर्म में। अब आप सोच रहे हो यही हमने क्यों, यही, यही डिपार्टमेंट नेम क्यों लिया, यही डिपार्टमेंट लोकेशन क्यों लिया। ये जो भी एग्जाम्पल लोगे उसको अपने अकॉर्डिंग आप ऐसे बता सकते हो, एग्जामिनर को बस समझना चाहिए कि आपको इस चीज़ के बारे में पता है या नहीं, ठीक है। अब आपका थर्ड नॉर्मल फॉर्म कंप्लीट होती है। अब आपका होता है बॉयसी कोड नॉर्मल फॉर्म।
ये B S C F form है, इसमें क्या होता है, B S N F is the advance version of three N F. ये एडवांस वर्जन है थ्री एन एफ का और इट इज स्ट्रिक्टर, ये स्ट्रिक्टर है कंपेरेटिवली आपके थ्री एन से। A table in B C N F of every function dependency X goes to Y and X is a super key of the table. जो एक्स आपकी क्या होगी, सुपर की होगी टेबल में। For B C N F the table should be three N F and for every function dependency left hand side is super key. हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में क्या होनी है, वो सुपर की होनी ही चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, let assume there is a company where employees work in more than one department. जो एक कंपनी है जिसमें एम्प्लॉय वर्क कर रहा है मोर देन वन डिपार्टमेंट से ज़्यादा वर्क डिपार्टमेंट में वर्क कर रहा है, ठीक है। मैंने एक एम्प्लॉय टेबल ले ली जिसमें आपका एक एम्प्लॉय आईडी है, एक एम्प्लॉय कंट्री है, एम्प्लॉय डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट टाइप और एम्प्लॉय डिपार्टमेंट नंबर है। इससे पहले मैं एक और चीज़ बताता हूँ, जो फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म है और सेकंड नॉर्मल फॉर्म, मतलब सेकंड को फर्स्ट में बनना पड़ेगा पहले, थर्ड को सेकंड और फर्स्ट में बनना पड़ेगा। बी एस एन एफ को पहले टेबल थर्ड में होनी चाहिए, फिर सेकंड में, फिर फर्स्ट में होनी ही चाहिए वो इन सब में। ऐसी फोर है, ऐसी फिर एक फाइव और एक एट है, ठीक है। ये एक रिप्रेजेंट करने का एक मेथड भी है। तो देखो, in the above function dependency are as follow. ये फंक्शन डिपेंडेंसी है कौन कौन सी, employee ID, employee country, employee department से डिपार्टमेंट टाइप और एम्प्लॉय डिपार्टमेंट नंबर, ये डिपार्टमेंट का टाइप और एम्प्लॉय डिपार्टमेंट नंबर, एम्प्लॉय आईडी से एम्प्लॉय की कंट्री को डिटरमाइन किया जा सकता है, ठीक है। ये बताया हुआ है फंक्शनल डिपेंडेंसी हमें ये, ये फॉलो करनी। तो इसमें कैंडिडेट की भी हमें दे दी। कैंडिडेट की कौन सी दे रखी, एम्प्लॉय आईडी और एम्प्लॉय डिपार्टमेंट, एम्प्लॉय का डिपार्टमेंट और एम्प्लॉय की आईडी, ये क्या है, कैंडिडेट की हमें मिली हुई है। Table is not in B C N F because neither, जो टेबल आपकी बी सी एन एफ फॉर्म में नहीं है बिकॉज ना ही इसमें आपका एम्प्लॉय डिपार्टमेंट और nor employee ID alone are keys. To convert the given table in B C N F we decompose, हम इसको डिकम्पोज करेंगे in, in it into three table, three table की फॉर्म में। इसको थ्री टेबल की फॉर्म में डिकम्पोज करेंगे, तब देखेंगे इसमें क्या चेंजेस हुए क्या नहीं। नाउ इसको सबसे पहले, अ, सब टेबल में डिवाइड करना, मतलब इसमें हम क्या करेंगे, इसको सब टेबल में डिवाइड कर देंगे। पहले पहले employee country table, employee country table में हम क्या करेंगे, एक एम्प्लॉय आईडी और एम्प्लॉय कंट्री, एक टेबल आपकी ये बना लेंगे। जो भी रिपीटेशन है, रिपीटेशन क्या है, ये टू सिक्स का थ्री सिक्स का, इंडिया का इंडिया, जो मतलब बस एक इंडिया और यूके, एक टेबल आपकी ये बन गई। रिपीटेशन को हम हटा देंगे।
एक टेबल आपकी ये बन जाएगी एम्प्लॉय डिपार्टमेंट की टेबल, जिसमें एम्प्लॉय डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट टाइप और डिपार्टमेंट नंबर, वही जो रिपीटेशन है उसको हटा के ये बना देंगे। एक मैपिंग की बन जाएगी जिसमें हम डिपार्टमेंट और जो टेबल है उसको मैप कर सकें, जो आईडी है और डिपार्टमेंट का एम्प्लॉय की डिपार्टमेंट है, सॉरी डिपार्टमेंट का टाइप है, उससे एक्सेस कर सकें। तो ये आपका एम्प्लॉय आईडी में यहाँ पे आ जाएगा और एम्प्लॉय का डिपार्टमेंट, ये मैपिंग के लिए हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या होगी वो आपके मैंने दिख दी, और कैंडिडेट की कौन कौन सी होगी। फर्स्ट टेबल में आपकी एम्प्लॉय आईडी, एम्प्लॉय आईडी कैंडिडेट की होगी, सेकंड में आपकी एम्प्लॉय डिपार्टमेंट वाली होगी, और थर्ड में आपकी एम्प्लॉय आईडी, और ये दोनों आपकी क्या होंगी, कैंडिडेट की इसमें होंगी, ठीक है। तो ले लिया मैंने इसको ही रिप्रेजेंट करने के लिए, इसको यहाँ ले लिया, जिससे कि आप इजीली उसको मैप कर सको कि 283 डिपार्टमेंट में कौन सा डिपार्टमेंट है आपका डिजाइनिंग का। B C, B C N F because left side part of both the function dependency is a key. जो लेफ्ट साइड है आपका फंक्शन, फंक्शन डिपेंडेंसी का, वो क्या है, की है। ये सारा क्या है, की है। ये भी क्या है, की है इसमें। यही तो हमें करना है, लेफ्ट साइड को सुपर की बनाना है, यही हमारी इसमें नीड है पहली, यही हमने करा, इसको, इसको बनाया सुपर की, मतलब जो किसी भी चीज को डायरेक्टली एक्सेस कर सके किसी भी उसमें, तो ये आपके सुपर की का होता है। अब फोर्थ नॉर्मल फॉर्म को देखते हैं। फोर्थ नॉर्मल फॉर्म क्या होती है। फोर्थ नॉर्मल फॉर्म को आप जरूर से ध्यान रखना, इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं फोर्थ नॉर्मल फॉर्म और फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म को। इसमें आपको देखो एक मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी है, इसको ध्यान समझना क्योंकि इसका एक अलग से टॉपिक से क्वेश्चन पड़ता है कि मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी होती क्या है, आपकी जॉइंट, जॉइंट डिपेंडेंसी होती क्या है। इसमें आप पढ़ोगे मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी का कॉन्सेप्ट और फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में पढ़ोगे आप जॉइंट डिपेंडेंसी का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो फोर्थ नॉर्मल फॉर्म में क्या है, a relation will be in fourth normal form if it is in Boyce Codd normal form, वो आपका बी सी एन एफ फॉर्म में होना चाहिए and has no multi value dependency, उसमें नो, उसमें कोई भी मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। Multi value dependency occur when जब two or more independent multi valued facts about the same attribute occur within same relation. जब एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट ऑकर होते हैं, जैसे आपके फैकल्टी, आपके फैकल्टी सब्जेक्ट कमिटी, एक से ज़्यादा मतलब दो एट्रीब्यूट से ज़्यादा एट्रीब्यूट आपके इसमें प्रेजेंट है, तो इसमें आपके मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट हो सकता है, क्योंकि जो आपका कलेश है वो प्लेसमेंट को भी कर रहा है और स्कॉलरशिप को भी कर रहा है। हमने उसमें क्या कॉन्सेप्ट समझा था फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कि एक कॉलम में नहीं होने चाहिए। अब इसमें हम इसकी डुप्लीकेसी को भी हटाने की कोशिश करेंगे। तो मल्टी वैल्यू आपकी डिपेंडेंसी में क्या होता है, इसको ऐसे डिनोट करते हैं हम x tends to tends to y, it will be read, इसको रीड कैसे करेंगे हम, x there is a multi valued dependency of y, x multi determines y, मतलब एक्स जो है मल्टी डिटरमाइन कर रहा है वाई को मल्टीपल टाइम्स, मतलब कि अब इसमें देखो The given faculty table is in third normal form but the subject and committees, मतलब जो आपके सब्जेक्ट एंड कमिटी है आर टू इंडिपेंडेंट एंटिटी, जो टू इंडिपेंडेंट एंटिटी है, hence there is no relation between subject and committee, जिसमें कोई रिलेशन नहीं है आपका सब्जेक्ट और कमिटी में। In the faculty relation a faculty with faculty name Kalesh content three subject, क्या कर रहा है कलेश, कंटेन कर रहा है three subject DBMS, Java, C and two committee, मतलब जो दो एंड दो कमेटी को कंडक्ट कर रहा है, जैसे आपकी स्कॉलरशिप होगी, प्लेसमेंट होगी, placement and scholarship. So there is a multiple dependency faculty name which lead to unnecessary repetition. जो एक अननेसेसरी रिपीटेशन हो रहा है कि एक ही बंदा आपका मतलब डीबीएमएस में भी है, प्लेसमेंट में भी है, स्कॉलरशिप में भी है, तो इसको कैसे हटाएँगे वो देखेंगे हम। देखो जैसे कलेश से भी है, स्कॉलरशिप पे भी है, ये हमने अभी देखा। So the make the above table four N F decomposition, हम क्या करेंगे इसको फोर एन एफ में बनाने के लिए डिकम्पोज करेंगे। तो टेबल वन में क्या होगा, फैकल्टी कोर्स और एक फैकल्टी कमेटी, दो टेबल बना लेंगे, सिंपली खत्म हो जाएगा, जिसमें सब्जेक्ट के साथ आ जाएगी और एक फैकल्टी, एक बार फैकल्टी मतलब एक बार कलेश को हम सब्जेक्ट के साथ दे देंगे और एक बार कमेटी के, मतलब प्लेसमेंट स्कॉलरशिप और एक सब्जेक्ट में डीबीएमएस जावा सी। इसमें रिपीटेशन इतना चलता है बट इससे रिपीटेशन तो कम ही है एक ही टेबल में इतना। सीधा यदि हम इसको क-, कमेटी में देखना चाहते हैं तो इसमें एक लिंक मैंने एक कॉमन कर रखी है, फॉरेन की से इसको जल्दी रेफरेंस के साथ इसको हम कर सकते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, फोर्थ नॉर्मल फॉर्म। अब इसके बाद देखते हैं fifth normal form. Fifth normal form सबसे ईजी है, इसमें क्या है, is also known as project joint normal form. Project joint normal form से भी इसको कहते हैं हम। A relation is in fifth normal form if it is in fourth normal form, no, fourth normal form में होना चाहिए, and won't have lossless decomposition into smaller table. अब लॉसलेस डिकम्पोजिशन को भी अभी आगे देखेंगे हम। तो क्या करा, सब डिवाइड करी टेबलों को, उनको हमें नॉर्मल क्या करना है, फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म में ज्वाइन करना है और कुछ नहीं करना। You can also consider that a relation is in fifth normal form if the candidate key implies every joint dependency in it. तो देखो वैसे मैं थोड़ा सा लॉस लेस डिकम्पोजिशन के बारे में बताता हूँ। सपोज वी टेक, हमने रिलेशन टेक करा, एक relation R one A B है, एक relation R two C D है, तो इनको ज-, ज-, हमने क्या करा, यूनियन कर दिया और कुछ नहीं करा, तो ए बी सी डी आ गया और यही आपका क्या है, ओरिजिनल से मैच कर रहा है, यही आपका क्या होगा, लॉसलेस डिकम्पोजिशन होगा और कुछ नहीं। एग्जाम्पल से देखो, जैसे हमारी ये टेबल थी, फैकल्टी की टेबल थी, अभी जो हमने फोर्थ नॉर्मल फॉर्म में देखा, इसको मैंने पहले फोर्थ, ये आपकी थर्ड नॉर्मल फॉर्म में है, इसको पहले क्या करूँगा, the given table is not a fourth normal form and five normal form. Firstly we convert the form fourth normal form with converting it to sub table. दो सब टेबल में वही जैसे मैंने बताया, दो सब टेबल में कन्वर्ट कर लिया। अब मैं इन दोनों को क्या करूँगा, ज्वाइन करूँगा। दोनों को ज्वाइन करने पे मुझे यही टेबल मिलनी चाहिए, यही आपका फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म है और मुझे यही टेबल मिल रही है। ये देखो One two three four five six, one two three four five six, और चाहे ये ऊपर नीचे हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपकी जो सारी चीज़ें वही इसमें होनी चाहिए, वही इसमें होनी चाहिए और वही सेम है, तो ये आपकी क्या होगी, फिफ्थ नॉर्मल फॉर्म होगी। अब ये आपका ये सारी नॉर्मलाइजेशन आपका टॉपिक कंप्लीट होता है। अब जो आपकी थोड़े बहुत जो आपके टू नंबर्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो देखेंगे। जैसे कोई क्वेश्चन आपका फाइंडिंग कैंडिडेट की, कोई भी कैंडिडेट की कैसे फाइंड करते हैं वो देखेंगे हम। कोई भी जैसे आपको रिलेशन दे दिया ये और इसकी आपकी फंक्शनल डिपेंडेंसी दे दी, तो इसमें आपको कह दिया कि कैंडिडेट की फाइंड करो, तो वो कैसे करेंगे तो वो देखेंगे अभी। Look for the attribute which is not present in right hand side. हमें एट्रीब्यूट देखना है जो आपका राइट हैंड साइड में प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। जैसे हमने इसमें ले लिया ए होना चाहिए, प्रेजेंट नहीं है। Closure of the attribute, set of attribute which are not present in right hand side, if the closure contain all attribute then it will it will be the only key. And second, find combination of remaining attribute which attribute not present in right hand side. अब देखो हमें ए तो मिला नहीं राइट हैंड साइड में, सी सी मिल गया, ये नहीं हो सकता, डी डी भी मिल गया, ई ई भी नहीं मिला, तो हमें ए और ई, ए और ई ये हमें कैंडिडेट की मिल गई, ये हमें कैंडिडेट की मिल गई। और इसका ये मैं क्लोजर फाइंड करता हूँ, क्लोजर फाइंड करता हूँ तो ए ई मतलब सारा आ जाते हैं, कोई भी ऐसा नहीं है जो नहीं बचता। तो ये हमारी कैंडिडेट की आपकी ए ई हुई होगी, इसमें और कुछ नहीं होगा। बट हमें कोई सिंगल मिलता है, मतलब सिंगल मीन्स जैसे हमें सी मिल गया खाली, तो उसमें कॉम्बिनेशन हमें अप्लाई करके देखना पड़ेगा कि ये ये आपका कैंडिडेट की कितनी इसमें और हो सकती हैं, क्योंकि और भी हो सकती हैं उसमें। तो वही एग्जाम्पल देखेंगे। फर्स्ट प्रॉपर्टी यही है, if closure contain all attribute, if closure contain all attribute then it will be only key. तो यही इसमें खाली अकेले की होगी जो आपकी कैंडिडेट की होगी। बट सिंगल मिलता है तो हर एक के साथ कॉम्बिनेशन चेक करने होंगे। ये आपकी दो प्रॉपर्टी है। फर्स्ट प्रॉपर्टी आपकी वही है कि आपको राइट हैंड साइड में देखना है कि look for the attribute which is not present in right hand side, की राइट हैंड साइड में आपका वो आपका एट्रीब्यूट प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। तो देखो एक और एग्जांपल देखते हैं। वाला क्वेश्चन वही जो इसमें कॉम्बिनेशन बना के देखना है, रिलेशन दिया हुआ ये आपकी है, राइट हैंड साइड में देखा मैंने बी सी आपका कुछ बन रहा है, इसमें आपका सिर्फ ओनली जो सी है, बी तो आपका है, सी नहीं है, ए भी है आपका, डी भी है, बस सी है जो नहीं है। तो सी को मैंने क्लोजर चेक करा, सी आता है। फिर से कॉम्बिनेशन चेक करेंगे, पहले ए के साथ चेक करेंगे, फिर बी के साथ, फिर आपका डी के साथ। ए के साथ क्लोजर चेक करा तो ए सी डी भी आया, फिर बी के साथ करा ये आया, फिर सी के साथ ये करा, तो इसमें कितनी कैंडिडेट की आ गई, ए सी बी सी और सी डी। तो आपके कैंडिडेट की निकालने का एक फॉर्मूला था। आई होप आपको समझ आया होगा। बस एक लास्ट टॉपिक जो आपका बचा है लॉसलेस डिकम्पोजिशन, तो वो देखते हैं। हमारा लास्ट टॉपिक आपका क्या है, लॉसलेस जॉइन डिकम्पोजिशन। ऑल सारे मैंने जितने भी Important टॉपिक थे मैंने कवर कर दिए हैं इस वीडियो में।
तो क्वेश्चन क्या है, कंसिडर द स्कीमा, स्कीमा ये है, suppose the following functional dependency आपकी होल्ड ये कर रही है, state whether the following decomposition schema S is lossless joint decomposition और लॉस डिकम्पोजिशन। मतलब एक लॉसलेस जॉइंट जॉइंट डिकम्पोजिशन होता है, एक लॉस डिकम्पोजिशन होता है। जो ये क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन से आप थ्योरी बना सकते हो और इसी क्वेश्चन को आप अपने एग्जाम में भी लिख सकते हो याद करके, और इससे मल्टीपल क्वेश्चन भी कर सकते हो। एक आपको ये दिया हुआ है, एक एस वन, एक आपको ये दिया है, फर्स्ट एक सेकंड आपको ये दिया हुआ है। तो इसमें लॉसलेस और लॉसी आपको डिकम्पोजिशन बताना है। तो आपको लॉसलेस डिकम्पोजिशन जैसे मैंने अभी बताया था, तो एक इसमें थोड़ा सा एक चेंज क्या है, जैसे आपका R one and R two, R one and R two, two relation है, is a lossless decomposition if this condition is satisfied. कोई दो आपके रिलेशन है वो लॉसलेस कब होंगे, जब R one intersection R two, R one को डिटरमाइन कर ले, R one intersection R two या आर टू को डिटरमाइन कर ले, तो वो लॉसलेस होगा और नहीं तो वो लॉसी होगा। फर्स्ट क्वेश्चन है S one and S two, मैंने इसका इंटरसेक्शन निकाला, कॉमन क्या आया, वी आया कॉमन, और वी से अब इसमें कॉमन क्या आया आपका, वी आ गया कॉमन। अब वी से मैं क्या करूंगा, वी से देखो आपका कुछ बन रहा है, वी से एस वन मिल जाए या वी से एस टू मिल जाए तो हम लॉसलेस प्रूफ कर सकते हैं। वी से हम, वी से वी मिल जाएगा और एक वी से आपको इसमें देखो डब्ल्यू एक्स मिल जाएगा, तो इसको मैं यदि ज्वाइन करूंगा तो वी डब्ल्यू एक्स मिल रहा है, और जो वी डब्ल्यू एक्स है वो आपका एस वन में है, तो ये क्या हो गया, वी डब्ल्यू एक्स इसे एस वन में, तो सो दैट डिकम्पोजिशन क्या होगा, लॉसलेस होगा। ठीक है, समझ नहीं आया तो वीडियो को पॉज करके दोबारा देखना, आपको समझ आ जाएगा। ऐसे मैं सेकंड का बताता हूँ, इसमें और क्लियर हो जाएगा। एस वन एस टू है, इंटरसेक्शन करा, कॉमन क्या आया आपका, एक्स कॉमन आया। अब देखेंगे या तो आपका एस वन आ जाए या एस टू आ जाए तो लॉसलेस हो जाएगा। अब एक्स से एक्स आता है, एक्स से एक्स आ रहा है और एक्स और कुछ भी नहीं आ रहा है, ना जेड आ रहा है ना ही आपका डब्ल्यू, मतलब एक्स से आपका कुछ भी नहीं आ रहा है, तो ये क्या होगा आपका लॉसी आपका होगा। It is called the lossy decomposition because X is not determine V W X, X ने ना ही एस वन को डिटरमाइन करा ना ही एस टू को डिटरमाइन करा, तो ये आपका क्या होगा, लॉसी होगा। तो ये आपका यहाँ पर वन शॉट कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ आया हो। सो गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।